दक्षिन कोरिया सब्भ्यता और टेकनोलोजी के लिए प्रसिद्ध है और भी ऐसे कुछ रोचक बाते हैं जो आज हम आपके लिए लाए हैं जिन्हें सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे तो दोस्तो स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूटीब चैनल में जिसका नाम है अद्धुर रहसिया यहां हम आपको दुनिया के अनसुलजे रहसियों के बारे में बहुत सी ऐसी कहानिया और किस्से बताएंगे जो आपको रुमानचित कर देगी और आप भी सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि आखिर यह रहस्य है या फिर हकीकत शुरू करते हैं दक्षिन कोरिया की कुछ रोचक बाते दक्षिन कोरिया लोग चार नंबर को बदकिस्मत मानते हैं और उसके अनुसार ये नंबर मृत्यू से जुड़ा हुआ है माना जाता है कि ये अफवा चाइना से होकर दक्षिन कोरिया में आई कोरिया में नवजाच शिशों को जन्म के समय ही एक वर्ष का मान लिया जाता है दक्षिन कोरिया के पुरुषों को मेकप करना पसंद है वे साल में तकरिवन 900 मिलियन यूएस डॉलर इस पर खर्च करते हैं और ये आकड़े दुनिया में पुरुषों द्वारा कुल उपयोग की जानी वाली मेकप की कीमत का 25% है जानकारों के अनुसार 20% से भी ज्यादा कोरिया पुरुष रोज मेकप का उपयोग करते हैं दक्षिन कोरिया में सार्वजनिक जगहों पर अलकोहल पीना वैद है लोग अपनी पसंदिता अलकोहल को सार्वजनिक जगहों पर ले जाकर अराम से पी सकते हैं 3.2 प्रतिशत कोरियाई लोगों का ही वजन ज्यादा है जो दुनिया में सबसे कम मोटे लोगों वाले देशों की सूची में जपान के बराबर है जब कोरियाई व्यक्ति का नाम लाल स्याही से लिखा जाता है तो वहाँ ऐसा माना जाता है कि या तो व्यक्ति मरने वाला है या फिर मर चुका है दक्षिन कोरियाई लोगों का ऐसा मानना है कि पंखे को रात पर चालू रखा हुआ छोड़ देने से इसके नीचे सोने वाले इंसान की मृत्यू हो जाती है दक्षिन कोरिया के टैक्सियों का रंग उनके द्वारा दी जाने वाली सुविधाओं के अनुसार निर्धारित क्या जाता है जिसमें ग्रे और सफेद रंग की कार साधारन कार होंगी जिनमें बिना अनुभव वाला ड्राइवर भी हो सकता है जबकि काले रंग की कार सुवि में सबसे कम समय होते हैं वहां के लोग 6 गंटे से भी कम सोते हैं दुनिया भर में होने वाली समूदरी शेवाल की खपत का 90 प्रतिशत दक्षिन कोरिया में हार्वेस्ट किया जाता है सभी दक्षिन कोरियाई छतों को अंत में मुस्कान की दिखावट दी जाती है दपर कैपि किसी भी प्रकार का कॉस्मेटिक सरजरी करवाती ही करवाती है ग्रूप ब्लाइन डेटिंग को दक्षिन कोरिया में मीटिंग कहते हैं और युवा युनिवरसिटी के चात्रों में ये काफी प्रसिद्ध है अक्सर इसका उपयोग डिनर या ड्रिंक्स के लिए किया जाता ह दक्षिन कोरियाई लोगों को अपने संबंधों को सार्वजनिक जगहों पर दिखाना अच्छा लगता है दक्षिन कोरिया में अक्सर हम सार्वजनिक जगहों पर युगलों को किस करते वे देख सकते हैं दक्षन कोरिया में लोगों को जन्म के बाद ही उनके बलट ग्रूप के आधार पर बाट दिया जाता है। इसकी शुरुआत सर्व प्रथम जापान में हुई थी लेकिन अब दक्षन कोरिया की संस्कृती का ये मुख्य नियम बन चुका है। और इसी के आधार पर शायद ये भी निश्चित किया जाता है कि कौन किस से शादी करेगा। दक्षन कोरियाई लोगों को मीठे आलू बहुत पसंद है इसलिए यहां की ज्यादातर डिशों में मीठे आलू का उपयोग किया जाता है। 2012 में दक्षन कोरिया के पोहांग शहर का जेल दुनिया का सबसे पहला रोबोटिक जेल गाड का घर बना। ओम जेजू दक्षन कोरिया का सबसे बड़ा दूइप है और यहीं पे बुढ़े दादा के नाम से जाना जाने वाला विशाल पत्थर पाया गया था। नव विवाहित महिलाओं का ऐसा मानना है कि यदि उन्होंने इस विशाल पत्थर की विशाल नाक को छूलिया तो उन्हें प्रजनन का आशिरवाद मिलता है। पोचक बाते जानने के लिए देखते रहें अद्भुत रहस्या।